हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? तो दोस्तों आज का हमारा जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, what do you mean by technological environment, give various method to forecast the environment. और इसके साथ एक क्वेश्चन और exam में पूछा गया था, detail note on technological environment forecast. तो ये दोनों क्वेश्चंस के अंदर आपको एक ही आंसर मैं करवाऊंगी और इस तरीके से करवाऊंगी कि आप उसको मोल्ड करके, यानी कि दोनों के अंदर सेम आंसर लिख के प्रॉपर मार्क्स को ले सकते हो। तो ये दोनों ही क्वेश्चंस एक ही चैप्टर से आपको पता होंगे। तो इन दोनों के अंदर हम लोगों को इसको इस तरीके से करना है कि हम दोनों के अंदर सेम आंसर लिखें और हमारे मार्क्स भी कट ना हो। तो ये दोनों क्वेश्चंस इस vedio के अंदर मैं कवर करने वाली हूँ, दोनों ही पिछले तीन सालों के exam में देखने को मिल जाएंगे। सो प्लीज़ vedio को अच्छे से एंड तक ध्यान से सुनिएगा ताकि इन this vedio आपका ये क्वेश्चन क्लियर हो जाए। सो, सबसे पहले क्वेश्चन में पूछा गया जैसे कि technological environment के बारे में मीनिंग क्या है, और इसी ऐसा ही एक क्वेश्चन आया था कि technological environment के बारे में ही लिखना है, पर इसके अंदर हमने इसकी फोरकास्टिंग के बारे में लिखना है कि हम लोग इसके बारे में फोरकास्ट कैसे कर सकते हैं। सो, पहले इसी के बारे में देखेंगे, इसके और इसके फोरकास्ट के बारे में, उसके बाद मेथड देखेंगे। अगर सिंपल टर्म्स में देखा जाए तो the technological environment refers to the various tool. तो technological environment में बहुत सारे टूल्स होते हैं जैसे कि machines and advancement in science and engineering that affect how we live and work. तो उन चीज़ों में मतलब एक्सपर्ट होना कह सकते हैं कि टेक्नोलॉजी में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, उसके अंदर टूल्स आते हैं, उसके अंदर मशीन्स आती हैं, न्यू न्यू एडवांसमेंट साइंस आती है, इंजीनियरिंग आती है। सो जो चीज़ें हमारे काम को टेक्नोलॉजिकल लेवल पे इफेक्ट करती हैं, technological environment कंपनी में जनरेट करके रखती हैं। अब सोचो किसी कंपनी में काम को करने के लिए technological environment यानी कि टूल्स जो ज़रूरी हैं, उसमें टूल्स मशीन्स अवेलेबल ही नहीं है, तो उस कंपनी का एनवायरनमेंट कैसा होगा? एम्प्लॉयज़ सारा दिन मत्था माजी कर रहे होंगे कि ये कैसे होगा, ये कैसे होगा। तो टूल्स एंड मशीन्स एंड जो भी टेक्नो साइंस में एडवांसमेंट आई है, इंजीनियरिंग क्या हेल्प करेगी यहाँ पे, उस वर्क को सिंप्लीफाई करेगी, ठीक है। It include things like computer, smartphones, the internet and other innovations that shape the way we communicate. तो ये हमारे काम को वैसे ही करके देंगी जैसे हम बोलेंगे, ट्रैवल एंड कंडक्ट बिजनेस। तो इनकी हेल्प से हम लोग अपने बिजनेस को अच्छा खासा कंडक्ट कर पाएंगे। So the technological environment is always changing, क्योंकि नई नई इन्वेंशंस मार्केट में आती रहती हैं, तो technological environment वैसे वैसे चेंज होता रहता है। And discoveries are made and it play a big role, और ये एक बड़ा रोल प्ले करता है हमारी डेली लाइफ को शेप करने में एंड वर्ल्ड को हमारे आसपास जो भी दुनिया बना रखी है हमने, उसको एक शेप देने में बहुत बड़ी हेल्प करता है। तो ये तो सिंपल मीनिंग हो गया कि technological environment का मतलब क्या होता है। बट अगर हमने इसी के ऊपर फोरकास्ट करना है तो आंसर पूरा ही लिखोगे, क्वेश्चन कुछ भी पूछे, ठीक है, तो पहले आपको technological environment बताना है, फिर आप उसके ऊपर फोरकास्ट कैसे करोगे। Understanding technological environment forecast in simple terms, the technological environment is like a big playground. तो technological environment एक बिग प्लेग्राउंड है जहाँ पे new gadgets, cool machines, smart ideas आते हैं जिनके साथ हम खेल सकते हैं, प्ले कर सकते हैं, जिनको change the way we live and work, जिस तरीके से हम काम करते हैं उसको काम करने के तरीकों को बदल सकते हैं और अच्छे से काम को मतलब इंजॉय करके कर सकते हैं। Predicting that, predicting what awesome things will show up in the this playground is what we call technological environment forecast. तो हम लोग फ्यूचर के लिए जैसे अजम्पशंस लगा सकते हैं ना कि इस काम के लिए भी एक मशीन होनी चाहिए, इस काम के लिए, जैसे कि बहुत सारे कामों के लिए आजकल तो हर एक काम के लिए मशीन आ चुकी है, किसी भी चीज़ को करने के लिए आपको सिर्फ एक बटन को क्लिक करने की ज़रूरत है, वो काम हो जाएगा। तो ऐसे ही हम कुछ प्रिडिक्शन लगा सकते हैं ना कि क्या फ्यूचर में कोई ऐसी चीज़ हो सकती है, क्या ऐसी चीज़ हो सकती है जिससे हमारा ये काम आसान हो जाए या जिससे हमारा वो काम आसान हो जाए। तो वो क्या है, तो हमको, हम उसको क्या बोलते हैं, what we call technological environment forecast. तो हम लोग फोरकास्ट कर रहे हैं कि फ्यूचर में ये चीज़ हो सकती है, ऐसा हो जाना चाहिए, that will be helpful for our work. ठीक है, सो हम लोग अब देखेंगे कि हम लोग फोरकास्ट करते क्यों हैं, why we do forecast. So imagine you are a planning a picnic, you want to know if it will be a sunny or rainy day, so you check the weather forecast. अब आपको पिकनिक पे जाना है तो आप देखोगे ना कि आज सनी डे है, रेनी डे है, तो आप लोग वेदर फोरकास्ट करोगे। Similarly in the world of technology लोग ट्राई करते हैं, प्रिडिक्ट करने करते हैं अबाउट गैजेट्स कि what gadgets और inventions are coming our way, so we can get ready for them, ताकि हम लोग उनके लिए अपडेटेड रहें। ये ना हो न्यू गैजेट्स तो आ जाएं पर हम वही 2000 के मॉडल बैठे हुए हैं और हमें अभी तक उनके बारे में कुछ नॉलेज ही नहीं है। सो हमें ये फोरकास्ट करके रखना चाहिए, हमें पता होना चाहिए, हमें अपडेटेड होना चाहिए कि क्या चीज़ मार्केट में नहीं आ रही। ठीक है, अब इसी फोरकास्ट को करने के लिए हम लोग कुछ कूल METHODS को गेस करते हैं, cool methods to guess the future, कि हम लोग फ्यूचर को गेस करने के लिए कुछ कूल METHODS कर रहे हैं। और अगर सिंपल METHODS भी आपको पेपर में पूछे ना, जैसे लिखा है various methods to forecast environment, तो आपको सेम METHODS लिखने हैं, कुछ अलग नहीं है। आप लोग इसी में कंफ्यूज हो जाते हो कि सिंपल मेथड कौन से हैं और फोरकास्ट मेथड कौन से। सिंपल आपको मेथड मेथड ही होंगे। ठीक है, तो मैंने सब चेक करके आपको बोल रही हूँ, आपको मेथड मेथड ही होंगे, तो आपको सिंपली इसी क्वेश्चन को लिखना है, इनमें से जैसे भी क्वेश्चन को आपको घुमा के पेपर में वो पूछे। ठीक है, अब METHODS क्या है। पहला मेथड है, इसमें हम लोग करते हैं trend analysis, looking back to see forward. पहले हमें अपने पिछले सालों का डाटा देखना होगा ना आगे देखने के लिए कि हमने पिछले 4 सालों में कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया है, ये देखेंगे तभी हमें पता चलेगा अगले 4 सालों में कंपनी क्या परफॉर्म कर सकती है, क्या प्रेडिक्शंस हम कंपनी के बारे में लगा सकते हैं। सो ट्रेंड एनालिसिस करना, पिछले 4 सालों में कौन से महीने में क्या ट्रेंड चल रहा था मार्केट में, और अब अगले 4 सालों में तभी हम प्रिडिक्ट कर पाएंगे ना क्या ट्रेंड चलेगा।
So what is it? Imagine you are watching a favourite TV show. अब आप इमेजिन करो कि आप लोग एक टीवी शो देख रहे हो अपना favourite, and you notice a pattern. आपने उस स्टोरी का पैटर्न जैसे उसको नोटिस किया कि कैसे स्टोरी को ना ये लोग अनफोल्ड कर रहे हैं, तो आपने ट्रेंड एनालिसिस कर लिया। Trend analysis is like looking at the past of technology to see if the pattern we can use to guess. जो हमने पैटर्न यूज़ किया जिसकी हेल्प से हम लोग स्टोरी को गेस कर रहे हैं। अब कई बार होता है ना, सीरियल देख रहे होते हैं और हम लोग पहले गेस कर लेते हैं कि अब ये इसको तलाक देगा या अब इसका ये इसका मर्डर किया होगा इसने। जब सीआईडी देखते थे हम सब लोग, इसी ने इसको मारा होगा, है ना, तो कुछ तो गड़बड़ है, दया वाला सीन है, तो हम लोग गेस यहाँ पे लगाते हैं ना। सो व्हाट्स कमिंग नेक्स्ट, तो हम लोग आइडियाज़ लगाते हैं, तो उसी बेसिस पे हम लोग ट्रेंड को एनालाइज करते हैं, थोड़ा पीछे देखते हैं, फिर उसी के बेसिस पे हम लोग फ्यूचर को प्रिडिक्ट करते हैं। So example, if every year new phone get better cameras. अब हर साल नए फ़ोन आते ही रहते हैं और हर नए फ़ोन में कैमरा की क्वालिटी और अच्छी आती है। So we might guess that next year phones will have ever cooler cameras की, यानी कि और उससे भी एक, एक नंबर ऊपर के कैमराज आ सकते हैं। सो हम लोग ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि आने वाले सालों में और इम्प्रूवमेंट्स होंगी, ठीक है। सो ये हमारा फर्स्ट मेथड है। सेकंड मेथड क्या है कि एक्सपर्ट ओपिनियंस, यानी कि आस्किंग द प्रोज, यानी कि आस्किंग द, uh, कह सकते हैं एक्सपर्ट्स या asking the leaders of the company, owners of the company, जिन्होंने उस एम्पायर को खड़ा किया, उनकी सलाह लेना, एक्सपर्ट्स की सलाह लेना, ठीक है। सो ये क्या है, think, think of it like asking super heroes for advice. अब आप इसमें ऐसे सोच सकते हो कि हम लोग सुपर हीरो से सलाह मांग रहे हैं कि इसके लिए हमें क्या करना चाहिए। एक्सपर्ट इन टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी में एक्सपर्ट कौन है, like at the avenger of the tech world, कि टेक वर्ल्ड का एवेंजर कौन है। Share their thoughts on what gadgets और ideas might be around the corner. तो उनके थॉट्स के थ्रू हम लोग आइडियाज़ ले सकते हैं, अ, फ्यूचर के बारे में प्रिडिक्शंस लगा सकते हैं कि एक्चुअल में क्या नए गैजेट्स मार्केट में आ सकते हैं। जैसे कि इलोन मस्क, अब ये क्या है, ये एक सुपर हीरो है। या सो इलोन मस्क ने एक बार क्या कहा था, I think electric cars will become super popular. तो एक बार उन्होंने ऐसे ही अपने इंटरव्यू में बोल दी थी ये बात, और and we listen because he is a tech super hero, क्योंकि वो टेक के डिपार्टमेंट के सुपर हीरो थे, उनको जितनी नॉलेज थी उतनी किसी को नहीं थी। तो क्यों ये थी उनको नॉलेज और उनकी कही बात क्यों लोग एक्सपर्ट एडवाइस मानते थे। और आज के टाइम में अगर आप देखोगे electric cars will be a super popular, electric हर चीज़ इलेक्ट्रिक व्हीकल आ चुका है हर चीज़ का, ठीक है। थर्ड मेथड क्या है, सिनेरियो प्लानिंग, यानी कि playing what if, what if ये हो गया, what if वो हो गया, कुछ भी, uh, एनीथिंग हैपन हो गया तो सिनेरियो, अगर कुछ भी मिस हैपनिंग होता है तो सिनेरियो की प्लानिंग आपके पास एडवांस में अवेलेबल होनी चाहिए कि अगर उस सिनेरियो में ये होता है तो हम लोग ये कर सकते हैं, ठीक है। तो what is it, it's like playing with different ideas. इसका मतलब क्या है कि हम लोग डिफरेंट आइडियाज़ के साथ खेलने वाले हैं, क्योंकि हमें नहीं पता फ्यूचर में क्या हो सकता है। हम लोग तीन चार बैकअप प्लान्स तो हर जगह आजकल हर कोई रखता है अपने बैकअप प्लान्स कि कब क्या हो जाए किसको कुछ नहीं पता। So what if we all had flying cars, तो क्या होगा अगर हम सबके पास उड़ने वाली कारें होंगी और रोबोट्स होंगे जो हमारे होमवर्क कर देंगे। सो हम लोग सिनेरियो प्लानिंग कर रहे हैं जो हमें help us prepare for different possible future. So ये क्या सिनेरियोज करेंगे, हमें मतलब एक तरह से प्रिपेयर करेंगे कि फ्यूचर में ये भी हो सकता है। रोबोट्स आज के टाइम में क्या नहीं कर रहे हैं, आप खुद सोचो, ठीक है। सो हम लोग कुछ भी, अ, प्रिडिक्ट कर सकते हैं। उड़ने वाली कारें आ रही हैं, रोबोट्स आ रहे हैं, हमारा होमवर्क कर रहे हैं, रोबोट्स ही इंसानों की जगह लेके सड़कों पे घूम रहे हैं, सड़कों पे इंसान घूम ही नहीं रहे। कोई भी काम छोटा सा आता है तो रोबोट को भेज देते हैं घर बैठे बैठे लोग। कुछ भी हम लोग प्रिडिक्शंस लगा सकते हैं, ठीक है ना। तो हम लोग ये नहीं कर, कर रहे हैं यहाँ पे सिनेरियो कि हम लोग सिर्फ प्लानिंग कर रहे हैं। Third method, example, but if everyone had a robot assistant at home, जैसे मैंने बताया कि सड़कों पे सोचें अगर हम रोबोट ही घूम रहे हैं तो how would that change our lives. तो अगर हमारी जगह, हमारी जगह हमारे मतलब हमारा मोड, अ, जो रोबोट है वो ले ले, हमें घर से बाहर छोटा सा भी काम आता है, हम लोग खुद नहीं जा रहे, हम रिमोट का बटन दबा रहे हैं, रोबोट में फीड कर रहे हैं और वो जाके वो काम करके आ रहे हैं। How would that change our life. तो कितनी दुनिया बदल जाएगी इस चीज़ से, आप लोग इमेजिन करके देखो, सड़कों पे इंसानों की जगह रोबोट ही रोबोट घूम रहे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट मेथड क्या है, टेक्नोलॉजी रोड मैपिंग, यानी कि फ्यूचर को ड्रॉ, ड्रॉ करना, टेक्नोलॉजी को देखना कि फ्यूचर में क्या नई टेक्नोलॉजीज आ सकती हैं। Imagine drawing a road map of where you want to go, कि आप फ्यूचर में कहाँ जाना चाहते हो। Technology road mapping is like drawing a map of where technology might go in the next few years, कि नेक्स्ट फ्यू ईयर्स में टेक्नोलॉजी कहाँ तक अपडेट हो सकती है। जैसे कि we draw a map that show, हमने एक मैप ड्रॉ किया जो हमें क्या बताता है, we get better smartphones then smart glasses and eventually maybe even smart contact lenses. तो हम लोग क्या एक मैप ड्रॉ कर रहे हैं कि फ्यूचर में शायद इस चीज़ का और बेटर वर्जन हमें देखने को मिल सकता है। सो that is क्या है, टेक्नोलॉजी को हम लोग रोड मैप कर रहे हैं। ये है हमारा फोर्थ मेथड। फिफ्थ क्या है, हम लोग एनवायरमेंटल स्कैनिंग कर रहे हैं, कीपिंग आईज वाइड ओपन, ताकि हम लोग एनवायरमेंटल को स्कैन कर पाएँ कि एनवायरमेंटल लेवल पे क्या-क्या चेंजेस आ सकते हैं। आजकल आप लोग देखते हैं ना, एनवायरमेंट को लेके कई बार हम लोग देखते हैं, न्यूज़ में भी आता है कि एनवायरमेंट बहुत ख़राब हो रहा है, पोल्यूशन हो रहा है, बहुत चीज़ें हो रही हैं। सो क्या है, It's like having super spy goggles to keep an eye on what's happening around us. So हो सकता है ना फ्यूचर में कुछ ऐसी गोगल्स बना दे जिससे हम लोग हर चीज़ को देख पाएँ जो हमारे आसपास हो रही है। वी स्कैन द इन्वायरमेंट, हम लोग इन्वायरमेंट को स्कैन कर पाएँ News के लिए और sign that tell us about new gadgets और कूल टेक स्टफ। तो जिससे क्या है, हम लोग यही यहाँ पे भी प्रिडिक्शन ही कर रहे हैं, हम लोगों को नहीं पता इन्वायरमेंट, तो इसके लिए फोरकास्ट क्या है, फोरकास्ट मेथड है एक ये, ठीक है, जिसके थ्रू हम लोग फोरकास्ट कर रहे हैं कि फ्यूचर में ये ये हो सकता है, ठीक है। सो इसकी एग्जाम्पल क्या है, if we see a lot of news about self driving cars we might think hmm it's look like self driving cars are becoming a big thing. अब हम लोग देख रहे हैं ना, आने वाले टाइम में हो सकता है यहाँ पे जो एग्जांपल लिखी है कि कारें ऐसी आ जाएं जिसको चलाने के लिए बंदों की ज़रूरत नहीं है। आई थिंक ऑलरेडी बाहर कई कंट्रीज़ में ऐसी आ भी चुकी हैं शायद। तो क्या है, this is a future prediction कि ऐसा हो सकता है कार को चलाने के लिए जो ड्राइवर की ज़रूरत पड़ती है, ऑटोमेटिक बहुत सारी कारें हैं जो ऑटोमेटिक चलती हैं, ठीक है, तो आ चुकी हैं वो चीज़ें। तो यही लिखा हुआ है, it's look like self driving cars are becoming a big thing, ठीक है। नेक्स्ट मेथड क्या है, कोलैबोरेटिव फोरकास्टिंग, कि हम लोग collab, team work for the win, उसके बारे में फोरकास्ट कर रहे हैं। It's like gathering a team, कि हमने टीम को इकट्ठा किया of friends to guess what game to play next, कि हमें अगली गेम कौन सी खेलनी है, अगला मतलब बिजनेस में कौन सा ऐसा कार्ड निकालना है जिससे हम लोग विन कर जाएं। So collaborative forecasting involve getting idea. So collaborating forecast करने से क्या होगा, हमें आइडियाज आएंगे from different people to make a better guess about the future, कि हम लोग क्या बेटर कर सकते हैं हमारे फ्यूचर को लेके। एग्जाम्पल अगर हम आस्क, एक्सपर्ट से पूछे टेक के बारे में, we ask tech experts, designers and regular folks what they think the next big thing will be. अब हम लोग एक्सपर्ट्स की एडवाइस लेने कि आपको क्या लगता है नेक्स्ट क्या टेक्नोलॉजी में चेंज आ सकता है, नेक्स्ट क्या मतलब टीम वर्क में इंप्रूवमेंट्स हो सकती है, and we put all those ideas together, और हम उन सभी आइडियाज़ को एक साथ ले सकते हैं क्योंकि वो एक्सपर्ट्स की एडवाइस है, ठीक है। क्योंकि अब वो एक्सपर्ट्स की एडवाइस है, कहीं ना कहीं उनके पॉसिबल होने की, उनके मतलब अप्लाई होने की पॉसिबिलिटी कहीं ना कहीं वो बढ़ गई है, ठीक है। कहीं ना कहीं अगले दस सालों में वो चीज़ हो जाएगी क्योंकि वो एक्सपर्ट्स की एडवाइस है। सो, अब ये थे कुछ METHODS, सिक्स METHODS किए हैं हमने। अब ये मैटर क्यों करते हैं, why it's matter, predicting the technological future. अगर हम लोग अपने टेक्नोलॉजिकल फ्यूचर को प्रिडिक्ट करते हैं तो ये हमें हेल्प करते हैं ताकि हम लोग आने वाली फ्यूचर कूल थिंग्स के लिए रेडी हो पाएँ। अब आप लोगों ने देखा था ना, जैसे अभी हम लोग अपनी जनरेशन की बात करें तो जब कुछ चीज़ें नई नई आई तो हमें, हमारी जनरेशन के बहुत सारे लोग हैं जिनकी थिंकिंग यानी कि सोच पुरानी है, तो उनको उन चीज़ों का नहीं पता। अगर हम लोग अपने पेरेंट्स को देखें तो हमारी लास्ट जनरेशन है जिसके पेरेंट्स को व्हाट्सएप वगैरह चलाना नहीं आता था तो हमने सिखाया है ना। तो अगर वहीं तभी प्रिडिक्शन हुई होती कि ये चीज़ होगी, तो उनको वो चीज़ पहले से आती होती। अब हम लोग अगर प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि आने वाले सालों में ये एक इनोवेशंस हो सकती हैं तो वो होंगी ही होंगी, ठीक है। प्रिडिक्शंस हमने कर ली, बट हमारे ऊपर है ना, हम उसको रेडी कर रहे हैं कि नहीं खुद को उसके लिए। हम लोग अगर खुद को ही नहीं उसके लिए रेडी कर पाएंगे, अडेप्ट ही नहीं कर पाएंगे, तो जब वो आएगी तो हम उसको कैसे मतलब स्वीकार करेंगे कि ये चीज़ आ चुकी है, कभी भी नहीं। So it's like having a heads up so we can plan, create and enjoy the amazing invention. So ये क्या है कि हमने एक तरह से मतलब उसको स्वागत किया कि हम लोगों ने प्लान किया कि अगर ये चीज़ आएगी तो हम लोग उससे कुछ नया क्रिएट करेंगे, उसको एंजॉय करेंगे, जो भी किसी ने भी चाहे वो इन्वेंशन की है, ठीक है। तो हम लोगों को उसको एंजॉय कैसे करना है। And innovations that make our world more exciting and interesting, तो हम लोग उनका फ़ायदा उठाएंगे, ठीक है। मतलब फ़ायदा कैसे, मतलब उनका प्रॉपर लुत्फ़ उठाएंगे, अच्छे से उनका प्रॉपर यूज़ करेंगे। So buckle up and get so buckle up and get ready for the next awesome tech adventure. So आपको उसके लिए फ्यूचर के लिए हमेशा रेडी रहना चाहिए। सो, दोस्तों that's all about today's vedio. आज की वीडियो में हमने जो ये टॉपिक किया ये हमारा managerialeconomics का लास्ट टॉपिक था। आप सबका कल exam है, मुझे पता है आपका exam है, इसी वजह से मैंने topics आज कवर किए हैं सारे। सो, उम्मीद करती हूँ आपको topics अच्छे से क्लियर है। अभी वीडियो को बंद करके मत जाइएगा, ध्यान से सुन लीजिए। आप लोगों का कल एग्जाम्स हैं तो प्लीज़ exam दे के आने के बाद मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में बताना या टेलीग्राम पे बताना कि आप लोगों के एग्जाम्स कैसे गए, क्योंकि हम लोगों ने जो अभी देखो हम लोगों ने क्या किए, ये क्वेश्चंस भी प्रिडिक्ट किए हैं कि ये पिछले तीन सालों में कंटिन्यूसली आए हैं तो अगले तीन सालों में भी आ सकते हैं। This is our prediction, है ना। हमने यहाँ पे प्रिडिक्शन किया तो उसी के ऊपर क्वेश्चन था, तो आप लोग अब देख लेना, वैसे मैं आपको बता रही हूँ। तो मुझे एक बार के लिए सिर्फ आइडिया चाहिए कि जो हम प्रिडिक्ट कर रहे हैं उसके बेसिस पे पेपर आया। वैसे तो पूरे चांसेस हैं कि इसी में से पेपर आएगा। तो मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना दी है, जो importantquestions थे वही वही किए हैं। तो प्लीज़ उस प्लेलिस्ट को कंप्लीट देखें, अपने सभी डाउट्स को क्लियर करें, अपने क्वेश्चंस को प्रिपेयर करें और सिर्फ प्लेलिस्ट वाले क्वेश्चन करके पेपर में भी जाएंगे तो आपका पेपर अच्छा जाएगा। सो आई होप आपको अब वीडियो अच्छे से क्लियर है, सारे डाउट्स क्लियर हैं। कुछ भी डाउट है आप लोग कमेंट सेक्शन, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम बता सकते हैं। मिलेंगे हम लोग आपको अपनी अगली वीडियो में नेक्स्ट प्लेलिस्ट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।